नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। देखिए, आज की इस वीडियो में हम लोग <clears throat> डिस्कशन करने वाले हैं about IIT JAM biotechnology. Last के टू मंथ्स बचे हुए हैं और आपकी प्रिपरेशन STRATEGY क्या होनी चाहिए इसके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। बहुत दिनों बाद मुलाकात हो रही है और एक ऐसे टॉपिक पे मुलाकात हो रही है जो कि मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग अभी तो बहुत ज़्यादा फोकस्ड हो गए होंगे अपने स्टडी पे, और अगर नहीं हुए हैं तो इस वीडियो को देख लीजिए, इसके बाद आप हो जाएंगे फोकस्ड, क्योंकि मैं एकदम परफेक्ट STRATEGY डिस्कशन करने वाला हूं। देखिए, अब ले दे करके ये टू मंथ्स तो मैंने लिखा है, लेकिन ले दे करके आपके पास ये सिर्फ और सिर्फ दिसंबर का महीना बचा हुआ है। बात को समझ रहे हैं आप। इसके अलावा अगर आपने tifr भर रखा है, ठीक है, तो अगर आप tifr का भी फॉर्म भर रखे हैं तो आप मान के चलिए आपके पास सिर्फ बीस पच्चीस दिन है, क्योंकि ये जो जनवरी लगेगा ना दोस्तों, न्यू ईयर, फिर उसके बाद मकर संक्रांति, फिर और other all other festivals and all those, जब उसको आप मिला दोगे आप तो ये लगभग लगभग चला जाता है। बहुत कॉन्सेंट्रेटेड ही आदमी होगा जो जनवरी में पढ़ेगा, अदरवाइज जनवरी सिर्फ और सिर्फ रिवीजन के लिए होता है। और दूसरी बात जो इंपॉर्टेंट बात है वो है मॉक टेस्ट के लिए, वो मॉक टेस्ट के लिए होता है, ठीक। अब हम लोग बात करेंगे कि IIT JAM 2023 में आपके प्लान्स क्या होने चाहिए डिफरेंट सब्जेक्ट्स के लिए। सर, फिजिक्स पर जो वीडियो था वो आपने तो रिलीज़ किया ही नहीं, चलिए भाई दिसंबर में रिलीज़ कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, केमिस्ट्री भी रिलीज़ कर देंगे, लेकिन इतना गंदा रिस्पॉन्स, इतना गंदा रिस्पॉन्स दोस्तों कि मैंने तो एकदम ठान लिया था कि फिजिक्स और केमिस्ट्री पे, और मैथ्स तो छोड़ ही दीजिए, मैथ्स तो एकदम ही मतलब तीन चार बच्चों को छोड़ दिया जाए तो बाकी और कोई बच्चा नहीं कह रहा है कि यहाँ पे दोस्तों पर्सनल ट्यूशन नहीं चला रहे हैं, मतलब सारे बच्चों को देख करके चलना है। मेजॉरिटी ऑफ दी बच्चों का जो क्वेश्चन है, जो स्टूडेंट्स का जो क्वेश्चन है वो बायोलॉजी से बहुत अच्छा अच्छा आ रहा था, तो इसीलिए मैंने बायोलॉजी को प्रोसीड करा रखा। लेकिन अब मैंने पहले बोल दिया था कि मैं मैथ्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री पे भी लाऊंगा, तो मैं खैर वीडियो बना दूंगा, but I have to say this students response are very dull, तो मैं अब क्या करूं। इसीलिए मैंने और भी अदर यूट्यूब चैनल पे देखा भाई क्या और अदर लोग क्या कर रहे हैं। बाद में मुझे रियलाइज़ हुआ कि बहुत सारे जितने भी बच्चे हैं वो बायोलॉजी पे ही मेन फोकस कर रहे हैं अपना, वो ये चीज़ भूल जा रहे हैं कि मैथ्स भी कहीं ना कहीं रैंक डिसाइडिंग फैक्टर होगी, इसलिए उन लोगों ने भी मैथ्स पे वीडियोस नहीं डाली है, उन लोगों ने भी केमिस्ट्री पे बहुत ज़्यादा वीडियोस नहीं डाली है, बल्कि केमिस्ट्री पे वो लोग डालते हैं, ठीक। अच्छा चलिए, वो तो मुद्दा नहीं है। मैं बात करता हूँ कि क्या टू मंथ्स में ये प्रिपरेशन STRATEGY हो सकती है। देखिए, फिजिक्स में आप क्या करेंगे, फिजिक्स में आप वही सब टॉपिक पढ़ेंगे जो कि आपकी थियोरेटिकल पॉइंट से बहुत ही रिलेवेंट है। बात समझ में आई? तो थियोरेटिकल टॉपिक्स जितनी भी हैं वो आप पढ़ेंगे। <clears throat> बात समझ में आ रही है? थियोरेटिकल टॉपिक्स को पढ़िएगा और उनसे जो रिलेटेड न्यूमेरिकल्स अगर आप कर सकते हैं तो करिए। देखिए, जो मैं आपको एक थंब रूल बता देता हूँ जिससे क्वेश्चन आने ही आने हैं। एटम से क्वेश्चन आते हैं, मैं इस पर क्लास ले लूँगा, टेंशन मत लीजिए। ये सब आप इस सब पे फोकस मत करिए कि सर कब क्लास लेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। आप जिस पे कमांड है, जिसमें आपका बात समझ में आ रही है, जिस पे आपकी कमांड है उसको पहले आप फोकस करिए, उस पे पहले आप अपना पकड़ बनाइए मजबूत। बात समझ में आ रही है मेरी? कहीं ऐसा ना हो कि यार मैथ्स की वीडियो नहीं आई, मैथ्स तो मैं पढ़ ही नहीं रहा हूँ, फिजिक्स में पढ़ ही नहीं रहा हूँ, तो मेरा क्या होगा। बात समझ में आ रही है? ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा मत सोचिए। आप फोकस करिए कि अगर आपकी बायोलॉजी अच्छी है तो बायोलॉजी इतना अच्छा करो कि पूरी की पूरी सही होनी चाहिए। अब याद रखना बायोलॉजी सिक्सटी परसेंट आती है, ऐसा ही मत सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट, बाकी अदर में डिस्ट्रीब्यूशन होगा इन लोगों का। मैंने जो बहुत पहले वीडियो IIT JAM पे बनाई थी उस पर मैंने बताया था आप लोगों को कि आ, ये सबसे ज़्यादा आती है बायोलॉजी, रैंक डिसाइडिंग मैं मानता हूँ ये सब होते हैं। देखिए फिजिक्स में आप क्या पढ़ोगे, तो फिजिक्स में आप एटम पढ़ लेना, ठीक है, न्यूक्लियाई मत छोड़ना। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, जब मैं पीवाईक्यू देख रहा था, पीवाईक्यू पे मैंने वीडियोस रेडी कर दिए हैं, पीवाईक्यू जब मैं देख रहा था तो दोस्तों मैं देख रहा हूँ कि सेमीकंडक्टर पे अच्छा खासा सवाल पूछा हुआ है। फिर उसके बाद दोस्तों आपका यूनिट्स एंड मेजरमेंट से सवाल आया रहता है, यूनिट्स एंड मेजरमेंट। अब देखो, अब आप लोग गलती क्या करते हो, मैं गलती बताता हूँ आप लोगों को। गलती आप लोग ये करते हैं ना कि आप लोग लगे अच्छा खासा वर्क, पावर और एनर्जी से सवाल लगाने। तो वर्क, पावर और एनर्जी से जब आप सवाल लगाओगे, वो भी अच्छा खासा वाला, तो दोस्तों नहीं ना हो पाएगा, ऐसे ऐसे काम नहीं चल पाएगा। कुछ बच्चों ने मुझसे पूछा कि सर मैं इन इन टीचर्स को देख रहा हूँ अलग से फिजिक्स का। गलती कर रहे हो दोस्त, उतना ही देखो जितने की ज़रूरत है। अब उसमें कुछ बहुत ब्रिलियंट टीचर्स हैं जो बहुत ही अच्छा पढ़ाते हैं, अब नाम नहीं लूँगा, कोटा के बहुत फेमस फेमस टीचर्स हैं, उन पे वेब सीरीज़ भी आ चुकी है, बहुत अच्छी अच्छी बहुत ब्रिलियंट टीचर हैं वो। मगर आप उनका लेवल तो देखिए, वो जैम के लेवल के नहीं है, उनसे बहुत ऊपर पढ़ाते हैं वो। बेसिक्स बनाना चाहते हो आप, ठीक है, उतना ही पढ़ो, लेकिन अब लगे एकदम घुस के सवाल लगाने, तो वो फिजिक्स नहीं आती है दोस्त, वो फिजिक्स मत पढ़िएगा, ठीक। ये सब टॉपिक तैयार रखिए, semiconductor, units and measurement, work power energy में आप बेसिक्स भी जानते हैं तो ठीक है, लेकिन इसमें घुस करके एकदम मत लगाइए, मैकेनिक्स एकदम मत लगाने बैठ जाइए। बात समझ में आई? एटम्स, न्यूक्लियर, इन सबों को पढ़िए, ठीक। चलिए फिजिक्स के लिए तो ये हो गया। फिर उसके बाद आ, बहुत लोगों का कंसर्न ये था कि आ, सर केमिस्ट्री, केमिस्ट्री का क्या होगा। केमिस्ट्री में आपका फिजिकल है, ऑर्गेनिक है, इनऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक है। मैंने इसका भी ट्रायल वीडियो एक डाला कि देखूं क्या रिस्पॉन्स आता है, बच्चे देखते हैं या नहीं। तो दोस्तों बायोलॉजी के कंपैरिजन में केमिस्ट्री की भी वीडियोस बहुत कम देखी जा रही हैं, कोई देख ही नहीं रहा है, मतलब एकदम क्या बताऊं मैं, बहुत ही डल रिस्पॉन्स आ रहा है, ठीक। तो ऐसा नहीं है कि मैं बनाना ही छोड़ दूंगा कम आ रहा है तो, वो मेरे लिए एक बच्चा भी इंपॉर्टेंस रखता है, वो भी मन लगा करके पढ़ रहा है तो मैं इसके लिए वीडियो डालूंगा, हर कीमत पे डालूंगा। वीडियो लेट होने के बहुत सारे कंसर्न्स हैं, बहुत सारे रीज़न है दोस्तों। पहले तो हम लोग आप लोगों की टेस्ट सीरीज़ चेक कर रहे थे, अनफॉर्चुनेटली आई एम सॉरी दोस्तों, मैं अपलोड नहीं कर पाऊंगा इसको। हम लोग पी वाई क्यू सॉल्व करेंगे पुराने, मैंने पी वाई क्यूज चार पाँच ठो अपलोड किए, उनको देखिएगा, मैं वैसे ही पढ़ाता हूँ उनको। टेस्ट सीरीज़ यूट्यूब पे अपलोड नहीं हो पा रही थी, उसके लिए साइट वगैरह, क्योंकि दोस्तों एकदम नया नया चैनल है तो it will take some time. तो मैं आप लोगों के ऊपर ट्रायल नहीं ना करूँगा, मैं आपको एक एग्जाम्पल नहीं ना बनाऊँगा, चलो यार ट्रायल कर लेते हैं इनके ऊपर क्या करना है, ऐसा मैं नहीं कर सकता हूँ, लास्ट मोमेंट पे धोखा नहीं दे सकता, इसलिए मैं टेस्ट सीरीज़ नहीं डालूंगा। हम लोग पी वाई क्यू सॉल्व करेंगे, बाकायदे अच्छे से सॉल्व करेंगे, ठीक। अभी टाइम है, अच्छा खासा टाइम है, ठीक। अच्छा, इनऑर्गेनिक में आप क्या करोगे, थोड़ा S block, P block, D and F block जो है इसको मत पढ़ना उतना डिटेल में जाकर के, बात समझ में आ रही है। तुम लोग क्या पढ़ो, आप लोग क्या पढ़िए, मैं आपको ये बताता हूँ। आप लोग पढ़ना स्टार्ट करिए <clears throat> जो आपका ये दिया हुआ है बोहर एटॉमिक मॉडल, इससे आता है सवाल, इससे सवाल आ भी चुके हैं और वैसे मैं कराऊंगा आपको तो दिखाऊंगा। इनऑर्गेनिक में आप कोशिश करिए कि जितने एसिड्स बेसिस के क्वेश्चंस हैं उसको सॉल्व करिए, और कोशिश करिए कि आप जो पीरियोडिसिटी वाले हैं, जैसे कि आप बॉन्डिंग वगैरह देख लीजिए, फिर उसके बाद आयनाइजेशन एनर्जी, आयनाइजेशन एंथैल्पी, फिर उसके बाद इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ये सब एक्सेप्शंस उसके, ये सारी चीज़ें देख लीजिए। बात समझ में आई? <clears throat> आप उतना ही पढ़िए जितने की ज़रूरत है, जितने क्वेश्चंस आए हुए हैं। नहीं पता तो मैं अपलोड कर दूंगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फिर उसके बाद है ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक में दोस्तों कोशिश करिए कि फिनॉल, अल्कोहल, ईथर, इन सब चीज़ों को बिल्कुल मत छोड़िए। और दोस्तों एक है डायजोनियम सॉल्ट, तो दोस्तों डायजोनियम सॉल्ट को भी कोशिश करिएगा कि आप करिए, ठीक है, डायजोनियम सॉल्ट। उसके बाद दोस्तों एक ऐसी टॉपिक, वो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री बोलेंगे या उसको ऑर्गेनिक बोलेंगे आप लोग, ठीक है, ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में दोस्तों एक टॉपिक आती है कार्बोहाइड्रेट, जिसको मैंने पढ़ा भी रखा है, ठीक। कार्बोहाइड्रेट्स हो गया आपका, फैट्स हो गया, कुछ पोर्शंस विटामिन्स के भी हैं, ठीक है, वो इसी में आ जाते हैं, केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ में भी आ जाते हैं वो। दोस्तों वो सारी चीज़ें, ये सारी जो टॉपिक है ना, ये कॉमन हो जाती है biology वालों के लिए। मैंने पढ़ा रखा है, मैं केमिस्ट्री पर्सपेक्टिव से ही पढ़ाऊंगा, उसमें एनेंशियोमर्स वगैरह ये सब मैं एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है, लेकिन वही एक्सप्लेन करूंगा जिससे मैं क्वेश्चन आते हैं, ये सब नहीं। अब लगे म्यूटा रोटेशन पूरा एकदम डीपली पढ़ने, म्यूटा रोटेशन क्या होता है उसके एग्जाम्पल्स पढ़ लिए बस, और उसमें होता कैसे है प्रोसेस जान लिए। अब उसका पूरा अलग अलग एग्जाम्पल देखोगे, सब करोगे तो दोस्तों वो सब टाइम ले सकता है आप लोगों का, ठीक। और ये टाइम बहुत ही क्रूशल चल रहा है, अब ये टाइम नहीं चल रहा है, अब ये काउंटडाउन चल रहा है, इस बात को याद रखना। काउंटडाउन स्टार्ट हो गया, एक दिसंबर लग गया, देखना ये चला भी गया, अभी मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, खत्म। तो यही तो सीन है, ये तो सीन हो रखा है। अभी तो जैम का फॉर्म आया था, इतना तेज़ी से टाइम जाएगा, पता नहीं क्या हो रहा है, लगता है यूनिवर्स को समझना पड़ेगा दोस्तों, एक्सपैंड हो रहा है कि घट रहा है, या हम ही लोग बहुत बिजी हो गए, हम लोग एज के साथ बड़े होते जा रहे हैं, इसलिए लग रहा है टाइम पता नहीं चल रही है, पता नहीं क्या हो रहा है। बट दोस्तों it's it's a cause of concern, हम लोगों को सोचना पड़ेगा, टाइम इतना जल्दी जल्दी जा रहा है तो हम लोगों को मेहनत करनी पड़ेगी अब।
अच्छा, अब ऐ-, ऐसी टॉपिक जो मतलब मैं क्या ही बताऊं। अच्छा सर फिजिकल में नहीं बताया आपने, फिजिकल में मैं बता देता हूं आप लोगों को। फिजिकल में एक बात याद रखिएगा, आप केमिकल काइनेटिक्स बिल्कुल मत छोड़िएगा। अच्छा, केमिकल काइनेटिक्स के बाद थर्मोडायनेमिक्स है, इसको मत छोड़िएगा। फिर उसके बाद दोस्तों, आम, आपका इक्विलिब्रियम, ये तीनों तो बिल्कुल मत छोड़िएगा, बा-, बाकी आपका भले छूट जाए कोई दिक्कत नहीं है। केमिकल काइनेटिक्स का डायरेक्ट यूज पड़ जाएगा दोस्तों एंजाइम काइनेटिक्स में, biology में। थर्मोडायनेमिक्स में तो आप बिल्कुल जानते ही हो, बायोएनर्जेटिक्स वगैरह पढ़ोगे तो biology में इंपॉर्टेंस पड़ेगी। और इक्विलिब्रियम दोस्तों ऐसे ही पढ़ा जाता है। This is called smart work which all the coaching institutes and this, uh, so called YouTube channels are not telling you. They are just providing you the materials और अपना सामान किसी तरीके से बिक जाए, प्रोडक्ट बिक जाए, बस खत्म बात। ये प्रोसेस नहीं है। इक्विलिब्रियम आप पढ़ते हो तो इसमें डायरेक्टली पीएच वगैरह फिर वो सब जो आप निकालते हो ना, हैसलबाल्च इक्वेशन वगैरह, या फिर आप ओसवाल्ड डाइल्यूशन लॉ वगैरह जब आप पढ़ते हो, ठीक है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में ये सब पढ़ते हो आप, ठीक है, लेकिन इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री को भी मत छोड़िएगा, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से भी सवाल आए हुए हैं, ठीक है। तो pH and acid base balance, ये सब चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेगी, ठीक, और इसका डायरेक्ट यूज़ पड़ जाता है कहाँ पे, तो biology में पड़ जाता है। अच्छा biology, अब ऐसी टॉपिक जो सबसे ज़्यादा वो रखी है, और एक चीज़ याद रखिएगा थंब रूल, अगर आप यहाँ तक वीडियो में आ गए हैं तो biology को ध्यान से सुनिएगा। biology दोस्तों तब तक मज़ा देती है, याद रखिएगा इस बात को, तब तक मज़ा देती है जब तक आप इसको लिमिट में पढ़िए, ठीक, बात समझ में आई। लिमिट से ज़्यादा किए तो ये एकदम श्राप बन जाएगी आप लोगों के लिए, एकदम ही मतलब वो होता है ना काइंड ऑफ कर्स, ये आपके लिए वरदान बन के आई थी लेकिन ये श्राप बन जाएगी। मैं समझाता हूँ कैसे। आपको एक लिमिटेड टॉपिक सेट किया गया, आप एक एग्जाम्पल देखिएगा, आपके बुक में, अ, syllabus में, माफ़ कीजिएगा, syllabus में स्पेसिफिकली लिख करके दिया है कि ये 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 टॉपिक्स पढ़नी है आपको, बात समझ में आई। तो अगर आपको लग रहा है कि आप इससे ज़्यादा, अब देखिए एनिमल फिजियोलॉजी में सबको मज़ा आता है, अमूमन ऐसे बहुत ही कम बच्चे मिलेंगे आपको जो कहेंगे कि यार मैं biology का स्टूडेंट हूँ, मुझे ह्यूमन फिजियोलॉजी में मज़ा नहीं आ रहा है। मैं तो उनको biology का स्टूडेंट नहीं मानता हूँ, उसको biology कम्युनिटी से निकालो, हटाओ फेंक दो उन लोगों को। मतलब क्या ही है कि मैं, मैं एनिमल फिजियोलॉजी में मुझे मज़ा नहीं आता। अब एनिमल फिजियोलॉजी आप लगे दबा करके पढ़ने एकदम बढ़िया से, पूरा एकदम आप, आपको दिया गया एंडोक्राइन सिस्टम आप लगे उसमें पूरा पढ़ने, एक एक हार्मोन को एकदम डिसेक्ट कर करके पढ़ने लगे, तो यही दोस्तों आपका अदर टाइम मार देता है, एकदम अदर टाइम खत्म कर देगा। हम लोगों को जितना दिया गया है उतना ही पढ़ना चाहिए, ये नहीं कि लगे अब घुसा घुसा के पूरा सब पढ़ने। तो जितना टॉपिक्स पूरा दिया हुआ है दोस्तों, ब्रैकेट में भी लिखा रहेगा कि ये ये पढ़ना है। जैसे मैं एक टॉपिक आप लोगों को बताया था, तो हम लोगों को ऑटोक्राइन और एंडोक्राइन पढ़ना है, बीच में एक पैराक्राइन भी होता है, उसको गायब कर दिया है syllabus में, तो आप लगे पैराक्राइन का भी एग्जाम्पल्स पढ़ने, ये वो स्पेसिफिकली syllabus को देखिए। मैं फिर से कह रहा हूँ, syllabus, be focused on the syllabus, otherwise you are gonna miss it. अगर कहीं ना कहीं आप syllabus को फॉलो नहीं कर रहे हो तो आप फिर दिक्कत हो जाएगी।
तो इस तरीके से बायोलॉजी पढ़ना है आपको, लिमिटेड। अगर आपके पास कोई नोट्स है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, नोट्स टेलीग्राम पर डाल दी जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। टेली वो वैसे भी मैं बोला था कि दिसंबर एंड में नोट्स पड़ जाएगी, रिवाइज कर लीजिएगा। मेन मुद्दा ये होना चाहिए कि आप दिसंबर भर अब रिवीजन करोगे, ठीक है। कोई नई टॉपिक अभी उठाने उठा सकते हो, 15 दिसंबर तक उठा सकते हो, लेकिन अभी आप ये समझो कि पूरा सिलेबस ही ख़त्म कर देंगे हम, तो ये नहीं हो सकता है। बात समझ में आई? अच्छा, उसके बाद दोस्तों आप कोई एक किताब ले लीजिए। एक बच्चे का बड़ा अच्छा सवाल आया था कि सर पाथ फाइंडर बुक पढ़ लूँ क्या? ठीक है, पाथ फाइंडर, देखिए दोस्तों पाथ फाइंडर अमेजिंग बुक, बहुत ही अमेजिंग बुक है, लेकिन बीच बीच में वो कुछ क्वेश्चंस पुट कर देती है। मतलब ये कैसे हो, जैसे एनसीईआरटी थी ना, तो एनसीईआरटी आप क्या करते थे कि पढ़ते थे तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस उठते थे, क्योंकि देखिए बहुत ही रिस्पेक्टेड लोगों ने लिखा है उस किताब को, ठीक है, अच्छी जगह से पढ़े हुए हैं, हाईली क्वालिफाइड हैं, तो वो किताब तो अच्छी ही लिखेंगे। अब कुछ लोग क्लेम करते हैं कि फॉरेन राइटर से कॉपी की गई, भैया नकल के लिए भी अकल की ज़रूरत पड़ती है, डोंट से लाइक दिस. वो लोग रिस्पेक्टेड लोग हैं, अच्छी किताब लिखी है उन्होंने, तो आप पढ़िए पाथफाइंडर, अच्छी बुक है, उससे बहुत अच्छा आप पढ़ सकते हो। उसको गेट वाली पढ़ सकते हैं, जैम वाली पढ़ सकते हैं। हाँ, C S I R NET वाले पढ़ रहे हैं तो फिर गलत बात है, लास्ट मोमेंट रिवीजन पर रखो, but that book is not sufficient, वो बाद में समझाऊंगा। सी एस आई आर आप लोगों को भी आना है आगे सी एस आई आर में, तो मैं इसी चैनल पर बताऊँगा आपको। बात समझ में आई? तो ये बायोलॉजी को लिमिट में रखो यार, लिमिट से ज़्यादा इसको एक्सपेंड मत करो, अदरवाइज ये एक्सपेंड हो गई ना बायोलॉजी तो फिर पहली बात तो एकदम नशे की तरह होती है। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि आपने बायोलॉजी क्यों ऑप्ट किया था अपनी क्लास 11th में जब सब्जेक्ट स्विचिंग हो रही थी? अब कुछ लोग एक्सेप्शन होंगे जो बायोलॉजी और मैथ्स दोनों लिए होंगे, मैं उनसे नहीं पूछ रहा हूँ, मैं उनसे पूछ रहा हूँ क्यों ले रहे हैं आप? क्योंकि बायोलॉजी पे आप एक ट्रस्ट दिखाते थे, बायोलॉजी ने भी आप पे ट्रस्ट दिखाया। मैथ्स का पेपर आता था ना तो आप डर जाते थे कि मैथ्स यार नहीं, मैथ्स बेकार है, मैथ्स कभी मेरा साथ नहीं देगी। बट बायोलॉजी लगता था यार इट्स अ सेवियर, सारे ग्रेड्स बिगाड़ रहे हैं ये सब सब्जेक्ट, बायोलॉजी मेरा ग्रेड संभालेगी, साइंस मेरा ग्रेड संभालेगी। बात समझ में आई? ये फिजिक्स और मैथ्स तो डरा दिया करते थे, तो बायोलॉजी वो चीज़ है दोस्तों। अब उसके ही साथ आप जो है आ, मतलब धोखा दोगे उसको, इतना पढ़ने लगोगे जितने की ज़रूरत नहीं है, तो फिर दोस्तों दिक्कत तो होगी ना। अब उसके बाद अगली जो चीज़ है वो है मैथ्स। बायोलॉजी पे मैं आता हूँ अभी, फिर आऊँगा नेक्स्ट स्लाइड में। मैथ्स में क्या करना है दोस्तों, कुछ मत पढ़िए, डिफ्रेंशिएशन पढ़ लीजिए, इंटीग्रेशन पढ़ लीजिए, लिमिट्स पढ़ लीजिए, इससे ज़्यादा और कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लिमिट्स के अलावा आपका मन करे तो प्रोबेबिलिटी पढ़ लीजिए, क्योंकि इससे भी सवाल आता है। अब सेट वेट मत लगाइए, ठीक है, सेट वेट ये सब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, मैंने एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख रखा है यहाँ पे, वो है करंट टॉपिक्स। देखिए ये मैं अपने पुरानी वीडियोस में बताना भूल जा रहा था, लेकिन अब मैं बताता हूँ। बहुत सारा पेपर देखा, अब मैंने आ, आपको आ, आप टी आई एफ आर का पेपर देने जा रहे होंगे तो 2019 में दोस्तों एक इवेंट उठा था, आपको याद होगा, ग्रेटा थनबर्ग नाम था। तो आपको पता ही है इकोलॉजी वगैरह, इनके भी कंट्रोवर्सी और डिबेट पे आएंगे हम, टेंशन मत लीजिए, करंट टॉपिक्स पे भी हम वीडियोस बनाएंगे, लेकिन बाद में, अभी नहीं। ग्रेटा थनबर्ग आपको याद होंगी कि ये जो इकोलॉजिस्ट, सो कॉल्ड इकोलॉजिस्ट दोस्तों, ठीक है, so called ecologist, it's a top, it's a topic of debate by the way कि क्या चल रहा है आखिर। तो उन पे एक सवाल आया था कि कौन है, उसमें ऑप्शंस दिए हुए थे, मैं आपको क्वेश्चन दिखा दूंगा। तो उस समय की करंट टॉपिक थी। उसके बाद दोस्तों हम लोग आते हैं आ, फिर IIT JAM या फिर गेट में। देखिए दोस्तों CSIR का एग्जाम हुआ तो उसमें दोस्तों सवाल आया हुआ था, बहुत बेहतरीन सवाल था, वो कोविड पे आया हुआ था, ठीक है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन आ गया था तो 2021 और 22 वाले में आया हुआ था वो, ठीक। उसके बाद दोस्तों 22 में तो नहीं आया था, 21 वाला जो हुआ था दोस्तों उसमें आया हुआ था। उसके बाद दोस्तों IIT JAM में ही आप 2009 का जब उठा करके देखोगे पेपर, ऐसे मैं सॉल्व कराऊंगा आपको, ध्यान से सुनिएगा जो मैं कह रहा हूं आपसे। 2009 में जो पेपर हुआ था ना IIT JAM biotechnology का, तो दोस्तों उसमें स्वाइन फ्लू से सवाल आया हुआ था। और आपको याद होगा उस समय मुझे भी चिकन पॉक्स हुआ था, तो दोस्तों स्वाइन फ्लू पे सवाल आया हुआ था। और दोस्तों ये क्वेश्चन ये जो है उस समय स्प्रेड हुआ था इंडिया में, बहुत अच्छे से रैपिड स्केल पे हुआ था। तो मुझे याद आया यार, हाँ यार उस समय तो मैं क्लास फिफ्थ में था, बहुत मतलब उस समय बचपन की बात है दोस्तों। तो उस समय मैं जाके इंटरनेट पे सर्च किया, अच्छा ये करंट टॉपिक से जैम उठाता है एक दो सवाल, तो ये दोस्तों आपके बैठे बिठाए सवाल बन जाएंगे। बात समझ में आ रही है, ये बैठे बैठाए सवाल बन जाएंगे। ग्रेटा थनबर्ग या फिर रिसेंट पे जितना हुआ है, तो दोस्तों रिसेंट पे अभी जितने हुए मैं आपको पढ़ाऊंगा, इन्फ्लुएंजा या जो भी इस समय वायरस फैल जा रहे हैं, ठीक है, अभी मंकी पॉक्स बहुत रिसेंटली में फैला हुआ था, इसके अलावा बहुत सारे फैले हुए हैं, तो उस पर एक सवाल पूछ देगा दोस्तों, जरूर आएगा, निश्चित रूप से आएगा, मेरी बात आप इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक। अगला हम लोग बढ़ते हैं, most important subjects to focus in the last two months, सिर्फ इन्हीं दोनों पे फोकस करिए। अभी मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया हुआ है, biology एंड केमिस्ट्री। Biology में आप सब पढ़ेंगे, ठीक है, मैंने इवोल्यूशन पे एक वीडियो डाला हुआ है, अब मैं इकोलॉजी पे मैंने एक भी वीडियो नहीं डाली हुई है, तो मैं वो भी डाल दूंगा। केमिस्ट्री में दोस्तों इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक फिजिकल्स मैंने आपको बता दिया क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है। अच्छा, एक सवाल और आया हुआ था, वो ये सवाल था कि सर आ, मैं दिसंबर से तैयारी करने जा रही हूँ तो मेरा क्या कुछ होगा या नहीं। देखिए मैं आपसे फ्रैंक होकर के बात करता हूँ, अगर आपने फॉर्म भर दिया है तो जाइए शौक से पेपर को देख लीजिए कैसा है क्या है, बट मैं आपको झूठी तसल्ली नहीं दूंगा। This is not a right time to start. अगर आप एकदम स्क्रैच से स्टार्ट कर रहे हैं, स्क्रैच कहने का मतलब समझ रहे हैं आप, आप एकदम कुछ भी नहीं जानते हो, आप वहाँ से स्टार्ट कर रहे हो, तब दोस्तों मुश्किल है, आपका मुश्किल है निकलना, नहीं निकल पाएगा। लेकिन अब आप बेसिक्स भी जानते हो, जैसे सपोज़ करिए मैं अभी ऑफलाइन में तीन बच्चों को पढ़ा रहा था, उसमें से एक बच्चा कहा कि सर मैंने फॉर्म भर दिया है लेकिन मैं एकदम मन में नहीं था, लेकिन अब मन कर रहा है मुझे देने का। हम कहा अच्छा ठीक है, अच्छी बात है। तो फिर क्या मैं मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया। तो जब मैं उसको पढ़ा रहा था दोस्तों, तो जब मैं उसको प्रोसेस समझा रहा था जी पी सी आर में, जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर में, तो वो बोलते बोलते अचानक से बोल रहा है कि हाँ इसके आगे साइक्लिक ए एम पी होगा। हम कहे वाह दैट्स गुड, तुम कैच कर रहे हो, इसका मतलब तुम जो है इसको कर सकते हो। इसका मतलब उसका बेसिक्स क्लियर था, वो बस रूटीन में नहीं था। तो मेरी बात समझना चाह रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप पहले पढ़ के छोड़ चुके हैं, अगर आप उसको जानते हैं तो देन इट्स गुड, लेकिन आप एकदम स्क्रैच से आपको कुछ पूछ भी रहा हूँ तब भी नहीं बता पा रहे हैं, और आप सब्जेक्ट्स आप अपना स्ट्रॉन्ग पॉइंट भी नहीं समझ पाए हैं, वीक पॉइंट भी नहीं समझ पाए, तो दोस्तों ये राइट टाइम नहीं है। पेपर देख लीजिए कैसे होता है, एनवायरनमेंट क्या है, रूम में बैठते हैं, कैसे एग्जाम देते हैं, अगर ये देना है, देखना है आपको तो बिल्कुल गो फॉर इट, बट झूठी तसल्ली पे मत रहिए, लास्ट टू मंथ्स में क्रैक कैसे कर लें, फिर अट्रैक्टिव थंबनेल से पीछे मत भागिए दोस्तों, ठीक है। इस चैनल पे तो मैंने पहले ही बोल रखा है कि सिर्फ वैलिड चीज़ें मिलेंगी, फालतू की चीज़ें पर डिस्कशन बिल्कुल नहीं, ठीक। तो आपको जो है कोई कह रहा है कि तीन दिन में कंप्लीट दिस इन ट्वेल्व आवर्स, चौबीस घंटे में ख़त्म, दो महीने में एकदम शुरुआत से पढ़ जाओ ख़त्म हो जाओ, दो महीने का एक कोर्स ले लो वो कोर्स ले लो, कुछ नहीं होने वाला है, कुछ नहीं होने वाला है दोस्तों। सब लोग झूठी तसल्ली दे रहे हैं, अपना पैसा बना रहे हैं। आप बैठिए, दो महीने में नहीं निकल सकता, लेकिन आपका बेसिक्स क्लियर है, आप इंप्रूव कर रहे हो, ठीक है, जिससे आपकी तैयारी है, बस आप एनालाइज नहीं कर पा रहे हो कि यार कैसे करें क्या, तो आप एक मॉक टेस्ट खरीद लो किसी से, टेस्ट सीरीज खरीद लो, उससे अपने आप को एनालाइज कर लो। अगर आप कर पा रहे हो देन इट्स गुड, अगर नहीं तो फिर कोई बात नहीं। दोस्तों दिसंबर आपका काउंटडाउन है, जनवरी से स्टार्ट हो जाइएगा आप लोग। जनवरी में कोशिश करिएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग मॉक टेस्ट लगाइए, प्री पी वाई क्यूज़ लगाइए। बात समझ में आई? अच्छा चलिए अगला देखिए, most important topics to focus in biology. और आप देख सकते हैं यहाँ पे सब कुछ ब्लैंक है, क्योंकि यहाँ पे all are important topics, all are important topics, सारी की सारी बायोलॉजी में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। आप IIT JAM का पेपर उठा करके देखिएगा, हर टॉपिक को टच किया है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं से हर जगह से दोस्तों टच किया हुआ है, ठीक। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं मिलेगा, मतलब सारी इंपॉर्टेंट टॉपिक। ऐसा नहीं कि किसी यूट्यूब चैनल पे जाके देख रहे हो, कह रहे हैं यार ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है ये पढ़ लेता हूँ या पढ़ लेती हूँ, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, उससे कुछ नहीं होने वाला है दोस्तों। बात समझ में आ रही है? आप लोगों को फोकस रहना है, आप लोगों को पूरी टॉपिक्स पढ़नी है, कुछ छोड़ना नहीं है, उसमें लिमिट में पढ़ना है, ये नहीं कि लगे सब पढ़ने। आपको मैं फिर बता रहा हूँ, बायोलॉजी में एनिमल फिजियोलॉजी बहुत तेज़ी से अट्रैक्ट करती है बच्चों को, लेकिन उसमें वो लोग सब पढ़ने लगते हैं। पढ़ने के चक्कर में आपकी बायोलॉजी अच्छी थी लेकिन आपने पूरा गड़बड़ कर दिया एक टॉपिक को ज़्यादा पढ़ने के चक्कर में। बात समझ में आई? तो इस पर फोकस रहेगा। बायोकेमिस्ट्री से बच के रहिएगा, चेतावनी दे रहा हूँ, बच के रहिएगा, क्योंकि ये लगता है कि हो जाएगी, लेकिन जैसे ही क्वेश्चन आता है कहानी खत्म, कुछ नहीं हो पाता है। और ये लोग तो बड़े चालाक हैं, बायोकेमिस्ट्री से तो सिर्फ न्यूमेरिकल उठाते हैं बस, और कुछ नहीं उठाते हैं, ये न्यूमेरिकल उठा देते हैं, और बाकी जो रहता है तो वो बायोकेमिस्ट्री लिंक्ड रहता है एनिमल फिजियोलॉजी से। जैसे समझ रहे हो आप, जैसे कुछ, कुछ भी सवाल पूछा उन्होंने हार्मोन का, तो ये उसका नेचर कैसा है, what is the nature of this particular hormone, peptidal steroid. अब देखिए पेप्टाइड स्टेरॉइड ये सब फंक्शंस आपने बायोकेमिस्ट्री में पढ़ा, बट हार्मोन कहाँ पढ़ा आपने, इसको आपने एनिमल फिजियोलॉजी वाले सेक्शन में पढ़ा। बात समझ में आई? तो इसी चीज़ को वो लोग जो है घुमा फिरा करके देते हैं और nothing new in the IIT JAM, ठीक। अच्छा, आ, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट, चैनल बहुत दिन से डाउन था, बहुत दिन से लो था, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों पे काम चल रहा था, एनालिसिस चल रही थी। पहली एनालिसिस तो याद रखिएगा, पहली एनालिसिस में दोस्तों मैं देख रहा हूँ 18 से 24 ईयर्स तक के बच्चे आ रहे हैं, यानी देखिए जो 24 साल के हैं वो तक जैम का वीडियो देखने आ रहे हैं। बात सुनो, 19, 20 और 21 साल के बच्चों, जो 23 साल के हो वो भी ठीक है, 24 साल वाले भी आ रहे हैं, 21 साल वालों ध्यान से सुनो, 23 24 के भी आ रहे हैं। इसका मतलब बात को समझना, ये लोग कंपटीशन देंगे आप लोगों को, बहुत ही स्ट्रॉन्गेस्ट माइंड होता है इन लोगों का। ये लोग जैम वाली कैटेगरी में भी लाइक कर रहे होते हैं, गेट वाले में भी लाइक कर रहे होते हैं, तो ये आपको टफ कॉम्पिटिशन्स देंगे। दूसरी बात, मेरे चैनल पे आ, आ, जो as compare to male females ज़्यादा हैं, यानी कि समझ जाइए females are a very tough competitors, वो बहुत अच्छे से पढ़ाई करती हैं, बहुत सिस्टमेटिकली पढ़ाई करती हैं, तो इसके लिए भी आप प्रिपेयर्ड रहिएगा। वो लोग बहुत अच्छा प्रिपरेशन करती हैं। एंड बॉयज़ सीखो कुछ, क्योंकि बहुत लार्ज अमाउंट में अगर कोई भी पढ़ रहा है ज़्यादा तो वो फाइट देगा, ठीक है। और आपको पता ही है गर्ल्स जब मेहनत करने लगती हैं तो it's very very difficult to defeat them. <laughs> तो कोशिश करना कि जो है ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ो, ठीक, बात समझ में आई। और दूसरी बात यह है कि मैं बहुत ही अपसेट हूँ, बहुत ज़्यादा अपसेट हूँ। आप लोगों के लिए ही बनाया गया था Instagram, मैंने Facebook बंद कर दिया है दोस्तों, पहले बता दूँ आपको, क्योंकि बकवास वहाँ पे कुछ हो नहीं रहा है, बस फ्रेंड रिक्वेस्ट आ रही है and then everybody is busy. एक दो ही बच्चे थे जो बहुत अच्छा सवाल पूछ रहे थे और वो हमारे उस पर भी आ रहे हैं अब, Instagram पे भी पूछ रहे हैं, but none of you are asking. आप लोगों को कोई डाउट भी नहीं हो रहा है, कोई प्रॉब्लम भी नहीं हो रही है, क्या बात है मुझे समझ में नहीं आ रहा है। और वीडियोस एक आप लोगों का बहुत बड़ा कंसर्न है, सर वीडियोस नहीं डालते हो आप। एक जन तो बहुत गुस्सा हो गए थे कि आपने बोला था डालने के लिए बट डाल नहीं रहे हो। दोस्तों मैं कोशिश कर रहा हूँ डालने की, मगर एक चीज़ होता है ना कि एक रिस्पॉन्स भी कोई चीज़ होती है। मुझे पता है आपने मेरा पूरा वीडियो देखा, जो एक बंदा जो परेशान है एकदम देखने के लिए, उसने मेरा पूरा वीडियो देखा, बट अदर लोग देख ही नहीं रहे। बायोलॉजी पे इतना सुंदर रिस्पॉन्स, इतना प्यारा response, but in chemistry and all, इसीलिए मैंने ट्रायल वीडियोस डाले थे, ठीक है। और एसिड बेसिस एंड सॉल्ट वाले में तो मेरी तबीयत खराब थी, मैंने फिर भी डाला उसको, बट मैं response I am not able to get it. तो please if you really think that कि मुझे डालना चाहिए तो say yes, I will I will put it on, क्योंकि मैं नवंबर भर पूरा यही सब एनालाइज कर रहा था, क्या कैसे करना है क्या नहीं करना है। तो दोस्तों subscribe to the channel Krisat Biology, और दोस्तों लग जाइए, एकदम लग जाइए, it's a final moment for you, go for it. और कंपटीशन टफ होने वाला है, तैयार रहिएगा इस चीज़ के लिए, क्योंकि एज देखिए ना आप, इस एज के बच्चे आ रहे हैं 18 टू 24, बात समझ में आई। तो subscribe to the channel Krisat Biology. और दोस्तों किसी भी क्वेरी के लिए आप मुझसे Instagram पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो Instagram पे आप आइए और वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।